सो इस वीडियो में हम देखेंगे ISODIAPHERS क्या होते हैं। ISODIAPHERS हम उन एलिमेंट्स को बोलते हैं जिनमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का जो डिफरेंस होता है। अगर हम न्यूट्रॉन कैसे कैलकुलेट करते हैं, ए माइनस जेड से, और प्रोटॉन कितने होते हैं अपने पास, जेड, जिनके लिए ए न्यूट्रॉन माइनस प्रोटॉन का रेशो सेम होता है उन सब्सटेंस को हम बोलते हैं ISODIAPHERS. फॉर एग्जांपल हमने एग्जांपल लिया है, जैसे हमारे पास फ्लोरीन का एग्जांपल लिया और हमने पोटेशियम का एग्जांपल लिया है। अगर हम इनके लिए A minus Z, A minus Z minus Z मतलब ए माइनस टू जेड का रेशियो देखेंगे, ठीक है, वो कितना आ जाएगा nineteen minus nine minus nine, that is one. And similarly for potassium, ठीक है, उसके लिए भी कितना आ जाएगा हमारे पास वन। मतलब जिनके लिए न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का डिफरेंस सेम आ जाए उस तरह के स्पीशीज़ को या एलिमेंट्स को हम क्या बोलते हैं, ISODIAPHERS.